डॉक्टर नागेंद्र जहां महिला विद्याले में चौथे चरण का सीटेट महा परिच्छा संपन। दडीब सीटेट क्लास विक्रम गंज रतास के बैनर तले चौथे चरण का सीटेट महा परिच्छा स्थानियर सहर के डॉक्टर नाकेंद्र जहा महिला विद्याले के परिशर में सांती पूर्ण संपन्न हो गया उक्ति संस्थान के सयोजग वर डारेक्टर कंचन कुमार इबैं उनके सयोगी सिक्षकों के नेत्रितों में बिक्रम गंज में हर साल की तरह इस बार भी सीटेट की महा परिच्छा श्रिकुमार ने बताये कि सीटेट के मुखे परिक्षा से पहले चार से पांच महा टेश्ट का आयोजन दीप सीटेट क्लास करता है कंचिन कमार के साथ संस्टान के संचालक और प्रबंधा कृतेश कमार के मार्ग दर्सन में इस परिक्षा का आयोजन डॉक्टर नागेंद्र जा महिला महा विद्याले बिक्रम गंज में संपन्न हुआ लाजने बताया कि इस महा परिक्षा में लगभक 400 से उपर अगामी सीटेट की परिक्षा में सामिल होने वाले अभियर्थियों ने भाग लिया यह परीक्षा गामी सीटेट परिक्षा के रिए पुरवभ्यास और एक टॉनिक रूपी दव परिक्षा की जिम्मेदारी निग्रानी आकरंद सर्वेक्षण इत्यादी के लिए भेर्भाव रहीत सिख्ष को और संस्थान के सहयोगी सदस्यों को परिक्षा के करताव्य पर रखा कंचन कुमार और रितेश कुमार समय समय पर परिक्षा का फिडबैक बच्चों के बीच आखर लेते रहते थे, विद्यार्थियों के बीच इस परिक्षा खुली कर काफी उध्साह देखने को मिला, आमंट्रित सदस्यों ने भी इस परिक्षा का इजाई सा लिया, उन्होंने इस परिक्षा के तुलना बेहतर प्रतियों की परिक्षाओं से की कंचन कुमार एक मार्ग दर्शन पत्थ प्रदर्शक विद्यार्थियों के प्रती लगन सीलता और इनका व्रीहत दृष्टी कोंड विद्यार्थियों की उप्रधियों की उच्छाईयों के सिखर पर अभी जो पुर्बावियास कर चुके हैं शीट परिक्षा के गिए उनका जो मेहनत है वजय जाने वाला है, सरकारी को उधास जिन्ता आना सौभाविक है, बच्चे जितने भी हैं, पहले से जितना पेहतर होना चाहिए था, वो कहीं या कहीं दिख भ्रमित हो रहे हैं, और उसे दुखित होते जा रहे हैं, उसके पूर्वे में भी जो सीटेट पास हैं, वो हतो च साहित हैं, कारण है कि लंबे अर्सों के बाद अभी तक उनलों को एक सिख्चक के रुप में एक अस्कूल में होना चाहिए था, जो आज भी दरदर के ठोकर बिरोजगारिक्ता में इधर उधर भटक रहें, वो ऐसा इस्थित्य है कि कि किसी का साधी भी नहीं हो रहा है, ल समाज में किसी योग्ये नहीं रहएं, जदी हम आज एस्टेट पास करके कहीं बिद्याले में होतें, तो समाज में मेरा एक अलग अस्थान होता, कहीं एक अलग कुर्सी मिलती, और लोग मुझे एक मार्क दर्सक के रुप में समाज को बेहतर बनाने के रुप में हमको लड़की का भी रिष्टा तूट गया और लोग अंदर से द्रवित हैं रो रहें और इसमें भी 2023 की जो अभी नोटीफी के सब की बात हुई लेकिन सरकार के पक्ष जो उदासीन रवया है जो अभी अर्थी पास हो तुके उनके लिए क्या करना भाएं तर सरकार का तो दासीन रवया है लेकिन हम लोग अपना करदा भी निवा रहे हैं इसो डेंटों को यहां से जो बेतर सिक्षा दिया जरा है ताकि यह जो लोग आजम से पढ़ा है ऐसा हम लोगा प्रयास है बाकी सरकार वाकई में देखा जाय तो खाले टाल मुटन कर रही है सेटेट करने के बाद आपका लग्ष क्या होगा बस बच्चों में सब होना पैदा हो अच्छा सिक्षा मिले है बच्चे हमेशा और समाज में विकास हो सके है सेटेट करने के बाद आपका लग्ष क्या होगा बस बच्चों में सब्सक्राइब करना चाहिए बच्चे करने में कम है कमजोर है उसकी उसकी उसको समझ किया परचानिया है पॉलीशी है लोकतंत्र है लोकतंत्रिक व्यवस्ता है जो सरकार में जो लोग है सरकार को जो संचालन कर रहे हो तो उनकी नीती निर्देशिका के तहत है लेकिन सबसे बड़ी चीज है कि फर्स्ट दिजर्व देन डिजायर आप जुग्य ही नहीं बनिएगा इलिजिबल ही नहीं हुईएगा तो उस मुकाम को आप पार कैसे किजिएगा तो यह जो आपको लेक्चरर बनने के लिए जे आरेफ है नेट है उसी तरह से सिख्षक बनने के लिए सिटेट है एस्टेट है तो इसको जदी आप इलिजिबल होते है तब तो उस मुकाम तक जाएंगे नहीं तो अपने मन में आप सोच लिजिएगा आवसाद डिप्रेशन में हो जाएगा कि साब यहां सेलेक्षन होने से बहुत कम परसेंटेज में वाकई में लोग टीचर बन रहे हैं जिनकी समाज में परतिष्ठा बढ़ रही है जो भैलूएबूल हो रहे हैं धर्म अर्थ प्राप्त होगा मुझको नहीं प्राप्त होगा इसलिए कि मैं उससे पीशे हूं मेरे अंदर धन समागम की कोई या सैक्षनिक रिकोगनीशन नहीं है मैं उस मुकाम तक नहीं जाओंगा तो आवसाद से ग्रसित रहिएगा तब तो आप सिख्षक बनना तो दूर अपने घरेलू आप परिवेश में भी एक सक्षम एक अभिभावक नहीं बन सकते हैं कच्छे देश के लिए नागरिक नहीं हो सकते हैं इसलिए इसमें निरासा की कोई जरुवत नहीं है अब रही बात कोचिंग की तो आपके बारे में आप सबों के बारे में और बहने कोई बहुत बड़ा आपको ये महाविद्याले परिशर देकर बहुत बड़ा कोई ये ठैनकी वाला और धन्यवाद वाला कार्ज भी नहीं किया है समाज में कभी भी सकरात्मक कार्जों के लिए बदाय कि पिछले सिटेट परिक्षा में संस्थान के 127 विद्यार्थी शफल हुए थे जिसमें 53 विद्यार्थी शरकारी सिक्षक पत पर जोईन किये हैं। आज के महापरिक्षा में निगरानी टीम में ओम्रकासी, प्रदीप कुमार, पंकज कुमार, पुस्पा कुमारी और अन्यम महाविद्याले के सहयोग सिक्षक सामिल थे। जिसमें उक्त महाविद्याली के प्रचारिय डॉक्टर अम्रेंद्र कुमार मिश्रा का सहयोग सरहानिय रहा। साथी सीटेट महापरीचा के अंतिम दिन उक्त संस्थान की और से स्थानिय सिछा वीदो को अंग वश्टर से सम्मानित किया। मौके पर विद्याले के परचारे डॉक्र अमरेंद्र कुमार मिश्रा, स्केदारनाथ तिवारी, प्रेम कुमार पांडे, प्रोफेशर रामचंद्रनट, पत्रकार विरेंद्र कुमार सर्मा कॉसलेस पांडेश समेत अन्य लोग उपस्तित थे